जैहिं दोस्तों ताइए दोस्तों आप सभी का फिर से एक नए वीडियो पर स्वागत है चले दोस्तों आज हम आप लोगों को फिर से बताने वाले हैं साइंस का मौस्ट भी विए अब्जेक्टिव कोस्चन दोस्तों अगर आप भी 2024 में बोड एक्जाम देने वाले हैं और आज हम वही बताने वाले हैं साइंस का वही अब्जेक्टिव कोस्चन जो आपको बोड एक्जाम में देखने को मिलेगा ये आपका महा मेराथन कलास है ये अगर इतना अब्जेक्टिव कोस्चन जितना आज हम आपको बताने वाले हैं ये सारा अब्जेक्टिव अगर करक बताते हैं जो आपको बोर्ड में पूछा जाएगा ठीक है बगबास का को से नहीं बताते हैं बहुत सारा आपको भीडियो मिल जाएगा जहां पर आपको धेर सारा कोस्टन कर आ बता है लेकिन हमको उसे कोई मतलब नहीं है ठीक है हम आपको केवल वहीं बताएंगे जो आपको 2024 के बोर्ड इक्जाम में आएगा ठीक ना तो कमजोर से कमजोर स्टूडेंट भी जूर जाएए और वीडियो को अपने दोस्तों में सेयर कर दिजिए ठीक है तो दोस्तों यह ह हमारा भी चलता है फिजिक्स का अब्जेक्टिव कोस्टन पूरे फिजिक्स का निचोर है यह एक पैकेज है और इस पैकेज को हम बता रहे हैं और आप लोग इमंदारी से यह सारा कोस्टन पढ़के जाईएगा तो एक भी कोस्तन बोर्ड के पेपर में छोड़कर नहीं आ है और समय को देखते हुए सारा काम किजिए जल्दवाजी में यह जितना भी अब्जेक्टिव कोस्टन आपको रटना नहीं है वीडियो एक बार दो बार देखिए आपको एट्वामेटिक यह सारा कोस्टन याद हो जाएगा और नोमरिकल टैप का जितना भी कोस्टन होग बोर्ड एक्जाम में ठीक है तो चलिए डरना नहीं है यह सारा कोस्टन आप लोग एक बार पढ़के जाएए तो चलिए स्रीगनेस करते हैं कोस्टन नमबर एक से पहला है कि कि किसी बोल्ट मिटर के स्केल पर जीरो बॉल्ट और एक बॉल्ट के बीच बीच विभाजन चि चुकि यहां पर कुछ लेगर आये हैं ज्यादा चुकि यह चैप्टर वाइज यह सारा अब्जेक्टिव जो है यह निचोर है तो यहां पर मालेजिए अभी हम आपको नुम्रिकल कराएंगे तो वीडियो लंबा हो जाएगा और आप लोग को बोरिंग भी लगेगा तो इ उनीत आप लोगों को याद करके जाना है हुंड तो आप सभी को याद अखना है एक मैख्रो एम्पियर जो होता है एक मियू जी वह हमारा होता है टेन का पावर माइनस सिक्स एम्पियर तो आपसन नंबर टॉक्षी आपको याद अखना है ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों एक कोस्टन को पढ़ के जाएगे एक भी कोस्टन छोड़ना नहीं है ने तो बात में बहुत पच्ट आईएगा ठीक है चलिए जो ये माहा मेराथन कलास देखकर जाएगा वह ही इस बार साइंस में 95% लेकर आएगा टॉपर में उनका नाम होगा एक भी अब्जेक्टिव कोस सकता है आप लोग समझ सकते हैं किलोवाट घंटा बराबर होता है तो आप सभी को यादखना है 1000 अगला है mango ब्रॉट कोसेट نंबर सिक्स वेन ऐच Pi धाराम अपने में यह हमारा होता है अगला कोशन दिखिएगा फुस्त नमबर 9 आपके सामने एक वॉल्ट क्या कहलाता है दोस्तों यह कहलाता है एक जूल पर कुलाम और बी हो जाएगा और दोस्तों किसी भी कोशन का अंसर पता हो तो कॉमेंट बॉक्स में जरूर कॉमेंट कीजिएगा ताकि जब हम कॉमेंट बॉक्स को पढ़ है तो देखना चाहते हैं कितना आप लोग का सही हुआ है ठीक है चलिए अगल का अब्स और आबधस आ जाता है दिसके अंदर अध suspension मतलब गर्मी आपके अंदर गुस्सा आईगा arena based में आ जाईएगा तो कोई आपका दोस्त होगा तू आपको बुलेगा बाई साभ गूल हो जांओ मेरेप्यारे दोस और बाद में देख है मांतर हम कुलाम होता है चलिए अगला है कि कौन विदूत का सरवत्तम सुचालग है वह अल मतलब हитो नमबर सी याद रखियेगा ठीक है तो आगे बढ़ते हैं को से नमबर 13 को देखिएगा कोसर के साले कि विभांतर मापने वाले यंद्र को क्या कहा जाता है तो इसको कहा जाता है दोस्तों बॉल्ट मीट्टीक और B किसी जौरा जाता है तो आप सभी को यादर रखना है थ og about me बीटर रहता तो आपको समांतर कर्म लगाना ठीक ना दो आए आगे बढ़ते हैं चलिए कोशन नमबर 15 है एक कुलाम विदूत आवेस कितने प्रोटॉन से बनता है काफी इंपोर्टेंट है आप सभी को याद रखना है यह हमारा हो जाएगा देखिए ऑप्सट पर जो है ना के जगह पर सी आ गया है सी के जगह पर भी आ गया है तो इस तरह से आपनों को कंफ्यूज नहीं होना है यहां देखेगा 6.25 गुने 10 पावर 18 होता है ठीक ना तो आगे आईएगा मेरे दोस्तों अगला कुशन है किसी चालक के छोरों के बीच विवांतर भी प्रतिरोध आर आई आर तो अगर आर का मान निकालना है तो भी वट्टे आई आ जाएगा तो देख लिए इस तरह का ऑप्सन ऑप्सन नंबर सी में दिया गया है ठीक ना तो देखे यह कोस्टन काफी इंपोटेंट है इससे नोम्रिकल भी बनता है यह फर्मूला याद रखेगा भी परतिरोध ज्यांत करने का सुत्र है कि सी कुनली का जब हम परतिरोध ज्यांत करेंगे तो उसके लिए कौन सा सुत्र लगाएंगे आर बरावर भी बट्टा आई तो दोस्तों दोजार चुबिस में जितने भी इस्टूडेंट इक्जाम देने वाले हैं क्लास 3 का वो यतना भी science का महम्याथन क्लास चल रहे यह सारा कोश्टन जरूर देखके जाएगा इससे बाहर तो आपको आना एक भी कोश्टन नहीं आएगा ठीक है आप लोगों को घवराना नहीं है डरना नहीं है यह सारा कोश्टन पर लीजिए कि बाहर तो नहीं लड़ेगा कोस्टन बुला है कि एक किलो वार्ट घंटा नेम लिखित में किसके बराबर होता है तो आप सभी को याद रखना है यह होता है बिदूत सक्ति को निरूपित नहीं करता है तो यहां पर बोला गया है ठीक है तो आई आर स्कॉइड नहीं होता है बाद मां कि यह सारा होता है ठीक है अगला कोस्टन देखिएगा 21 नमर है कि एक बिदूत हीटर की कुंडली जिसका परती रोध जो है 550 है बॉल्ट इतना है तो जो बिदूत धारा लगेगी उसका मान क्या होगा दोस्तों देखिए आपको हम बताए थे कि भी बराबर होता है आई आर भी बराबर आई आर तो अगर हम यहां से आई का मान न सब्सक्राइब फच्पंट अब 2 में जब 5 से वहां दिजिए गातों कितना निकलेगा जरू पॉइंट चार कि निकलेगा जार निकलेगा जिरो प्वोइंट चार हो जाएगा ठीक है यहाँ पर मिश्प्रिक्षिंट है जिरो पॉइंट 4 हो जाएगा ठीक है आपसर नमेर आपके सामने है और सारा चीज़ यहाँ पर बोल दिया घया है तो आप याद रखेगा किसी बल्ब से एक मिनट में 120 कुलाम आवेस परभाहित हो रहा है तो विदुधारा का मान क्या होगा तो आप सभी को याद रखना है यह हो जाएगा हमारा अगला है 23 नंबर को देखिए गां बोला गया है कि किसी बल्ब से 220 बॉल्ट पर दो एंपीर धारा प्रभायत होती है फिलामिंट का परतिरोध क्या होगा तो देख्यें इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वह हमारा हो जाएगा 23 का 220 ओम हो जाएगा कितना हजाएगा 220 ओम हो हो जाएगा ठीक है अगला कोशन देखेगा कि सारा कोशन बुक से लिया गया है सारा बुक का निचोर है महां मेराता ने इसको पढ़ने के अलावा यह पढ़ लिजिए इसके बाद आप कुछ भी नहीं पढ़िए ठीक है यह पढ़ के जाना है किसी विदूत बल पर 220 होता है और इस तरह का ऑप्शन ऑप्शन नंबर डी में दिया गया तो आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा ठीक ना चलिए आगे बढ़ते हैं कोसर नंबर 25 को देखिएगा कि बोला गया है कि विदूत बल में फिलामेंट तार जो है वह बना होता है किसका जल्दी से इसका जवाब आप लों कॉमेंट बॉक्स में दीजिए पांस सकेंड का समय देते हैं उगली का एक्सरसाइज कीजिए जल्दी से कॉमेंट बॉक्स खोली है और उसमें ABCD करके होता है तो आप सभी को याद रखना है चालक के पर्तिरोधक्ता का जो इसाई मातलख होता है वह होता है हमारा ओम मीटर ठीक है क्या होता है ओम मीटर आपसन नमबर बी किलियर आईए कि वीडियो देखिए सुनिए याद हो जाएगा आपको रटना नहीं है लिखना नहीं है ठीक ना बस 10-15 मिनट 15-20 मिनट वीडियो को देख लिजिए साइंस में आप जितना कमजोर हैं उत्से चार गु कि विदूत धारा के किस परभाब पर कारिय करता है आप सब्सक्राइब को याद रखना है उसमिये परभाब पर क्या होगा तो इसका जो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा वह आपका हो जाएगा 4842 ओम क्या हो जाएगा 4842 ओम चलिए अगला कोस्टन है 29 नमर की 100 वाट क कि विदूत में से जोरा जाता है तो बल्व से परभाहिद धारा का मान क्या होगा बल्व से परभाहिद धारा का मान पूछ रहा धारा यानि कि धारा का इसाय मात्रक क्या होता है तो कॉमेंट बॉक्स में बताईएगा धारा का इसाय मात्रक तो इसका बिल्कुल डाइट आ जाता है परवाइत धारा का मन क्या होगा ठीक है 0.4 एंपियर तीस नमबर कोस्टन है आपके सामने जब किसी चालक तार से विदुदारा परवाइत होती है तो गति सीलकन होते हैं इलेक्ट्रोन होते हैं दोस्तों याद रहेगा इलेक्ट्रोन और डीकोटि करना है आपसर नमब 9 इलेक्ट्रों ठीक है चले है कि 죄 Lo क्षे श्यारdle नमरे का तंतु कर नरह क cultural दो एता आप सबी जानते हैं वह बना आथा अफसर नम्बरसी आगला दिजिएिगा 32 नमर कोशन है बिदूत वाहक बल किस यंतर से मापा जाता है बोल्ट मीटर से दोस्तों याद रखेगा ऑप्सन नमर सी हो जाएगा 3 कि अलमलिखित में कोँ चालक है जिसमें हम धारा को परभाहित कर सकते हैं अँगला कोशन देखियेगा 34 नमर एकांग धनावेसा कोशन के बीज अस्था नांतरित करने में किसका मापक है आप सभी को याद रखना है वह मापक होता है भिववानतर का ठीक है option number B आपका बिल्कुल राइट अंसर होगा 35 में है कि जब किसी तार में विदुधारा परवाहित होती है तब गतिसील कन होते हैं गतिसील कन क्या होते हैं होते हैं दोस्तों इससे पहले भी मापको बताए थे option number D को टिक करना है ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों देखिए वीडियो लंबा नहीं हो जाए इसलिए सभी सब्जेक्ट का हमको महामयातन करवाना है पूरे बुक का निचोर बोड एक्जाम में 100% लड़ने वाल करते हैं तो एक भी कोशन चोर के नहीं आईएगा जब किसी तार में विदुधारा परवायत होती है तब गतिसील कन होते हैं तो गतिसील कन हमारे अगला है कि चालक से होने वाले आवेश के परवाह को क्या कहते हैं तो उसको कहते हैं धारा विदुध या विदुध धारा चालक से होने वाले आवेश के परवाह को क्या कहते हैं धारा विदुध या विदुध धारा ठीक है तो आगे बढ़ते हैं 37 नंबर कोशन है आपक MPR ठेक है सलीई है अगला है जूल परतिकुलांब बराबर होता है यानिकि जूल परतिकुलाम जो है वो किसके बराबर होता है तो आप सब्सक्राइब को याद अधर तो नुब продолж परतिकुलामम हुता है याद रखेगा option no 해야 बिल्कूर ऑलिलाइट डांसर रोगा कि अग्ला है कि विउत्वाहक बल केसा मातरक क्या होता है दोस्तों क्या होता है है तो कि याद रखना है यह होता है और प्रिमांतर कि लिए उनलिखित में कि युक्ति का उप्योग कि आ आप सभी को याद रखना है यह जो आता है वह कई आप journée रखिये गा हूं दौन में है कि मेटर को ब्यदूद परिपत्मिय कैसे जोड़ा जाता है में Аपको पहले कि बताएं क्थे हैं जोरा जाता है अगे बढ़्ट नम्बर हो जाएगा23 आपके सामें बुला गया कि विदूत परिपत्मी विदूत धारा की माप किस्य की जाती है विदूत धारा जो मापा जाता है तो आप सभी को याद रखना है एमिटर से अगला नेम लिखित में किसमे धन या रिन का चिन अंकित नहीं होता है तो देखिए बैटरी में तो पलस मैनस दोनों सकते हैं तो इसका जो बिल्कुल राइट अंसर हो जाएगा वह जाएगा परति रोधक में पलस मैनस का चिन नहीं होता है बैटरी में होता है एमिटर में भी होता है बॉल्ट में होता है किसमें नहीं होता है तो परति रोधक में ठीक है रसिस्टेंस में आगे बढ़ते हैं को सब्सक्राइब को समांतर करमelt 시क् situação उलए समुहन से मोहीद करने पर समतुल्य परतिरोध में और पर तीनों का परतिरोद समान है आर वान एक्वल आर टू एक्वल आर थी यह नुमरिकल टैप का है और यह तिरी ओम दिया गया है तीनों का वैलिव ठीक है इसको बुलाए कि समांतर कर में मतलब जब जोड़ेंगे तो इसका समतुल्य परतिरोद क्या होगा तो दोस्तों कोमेंट बॉक्स में दें तो यह हमारा हो जाएगा दिश्ट धारा ऑप्सन नंबर भी चलिए आप लोगों को अगर नहीं याद है तो हमको तो बताना पड़ेगा अगला है कि विदुधारा उत्पन करने की युक्ति को क्या कहते हैं आप सभी को याद रखना इसको कहते हैं जनित्र ऑप्सन नंबर सी अगला कोशन देखिएगा जब किसी चालक से विदुधारा परभायत होती है तो चालक क्या हो जाता है चालक क्या हो जाता है तो चालक कोशन देखिएगा उनचास टीक है फिप्टी के करीब हैं देखते हैं कितना कोशन है इसमें आज किसी निश्चित पर्तिरोध वार ले चालक में उत्पन उस्माधारा के क्या होती है तो क्या होती है दोस्तों हाप सभी को याद एकना है यह हमारा वर्ग के समानुपाती होती है option number B दोस्तों आप लोगों को फिर से बता दें अगर आप भी 2024 में board exam देने वाले हैं science में अभी तक एक भी objective question नहीं पड़े हैं यह question नहीं आप लोगों के लिए रामबान है यह सारा question पढ़के जाएं कमजोर से कमजोर student भी science में a to z question बना के आएगा इससे बाहर एक भी question देखने को नहीं मिलेगा science में हम आपको केवल वही question बताएंगे सभी subject में हम आपको केवल वही subject question बताएंगे जो आपको board exam में देखने को मिलेगा ठीक है चलिए तो यह सारा अमरीत रस है पीते जाईए अमरीत का रस है पीते जाईए और board exam में क्या करना है अमर होके आना है ठीक है यदि किसी परिपत के किनी दो बिंदों के बीच विवांतर भी हो और उसमें धारा आई समय T तक परवायत होती है तो हमारा कारिय क्या होगा डवलू इक्वल क्या हो जाएगा तो देखें यहां पर बिल्कुल डायट अंसर होगा V I T option number D हो जाएगा तो option number D में आपको जाना है तो option number D टिक करिएगा विवांतर अगर भी है धारा आई है समय टी लगे तो परवाहित कारिय क्या होगा यानि वर्क हमारा जो होगा वह भी आई और टी हो जाएगा चीक आपसन नंबर डी चलिए आगे बढ़ते हैं अगला कोशन देखिएगा काफ इंपोटेंट है बुला हर्सपॉर होता है आपसकोश्यलिस वायट होता है यह को आपको पीछे कर वाए थे किलो वांटा माता किसका है किलो वांटा मात्रक है विदू तूर जाका को सब्सक्राइब नबर सी को करिएगा ठीक है रिक्टान देखिया और सुनिया याद हो जाएगा नहीं रटना है नहीं लिखना है रिक्या है कि मौईल में देखते रहे हैं 20 से 25 देखिए आज देखिए फिर कल देखिए 2-3 देखिए दिखिए अगला दिन आपको सारा कोस य याद रखना है 1.6 गुनांदस्क पावर मैनस कुलाम आवेश्क के एक वथे क्वांटम का महान होता है धरो में विदूत परिपत्थ समुहित रहता है वो किस करव में रहता है आप तब याद रखना है यह रहता है हमारा समांतर करव में उपशन नमबर भी म zu Hause में यो को सबरें यह अनंभ सरीर का परती रोध होता है कि अद्रयर सब्सक्राइब इंफ करता है किसको आफ सब्सक्राइब सब्सक्राइब करता है हम कि ठीच चलिए कि आगे बढ़ें किसी भी कोशन का अंसर पता हो कुमेंट बॉक्स खोलिए और कुमेंट कीजिए ताकि जब हम कुमेंट पढ़ें हमको लगना चाहिए कि आप लोग त्यारी कर रहे हैं आपको कितना कोशन याद है कितना सही किये MPR second मात्रक है MPR second मात्रक मात्रक क्या अवेश का आवेश का ऑप्सण नंबर सी है उम का नियम सत्य है स्थ्रूह सत्य है किसके लिए वह के केवल धात्विक चालकों के लिए औप्सन नंबर क्या हो जाएगा ए हो जाएगा अगे आईए अगला कुछन देखिए B.Propersonal यानि की समानुपाती I.E. का नियम दिया किसने बिसमानुपाती I.E. का नियम किसने दिया तो आप सभी को याद रखना है ये दिया था O.M. ने Option No.C हो जाएगा ठीक O.M. के नियम का सुत्र क्या होता है ये होता है नियम याद रखेगा या ओम का नियम का सुत्र होता है ये भी बराबर आई याद एकसाक नमबर है कि इलेक्ट्रोन पर कितना आवेस होता है तो आपको पता हूंच देखिए इलेक्ट्रोन पर जो आवेस होता है वह होता है 1.6 गुना दस्क पावर माइनस 19 कुलाम ठीक है इस थरह का उपसंट कहा है उपसंट्र नंबर ए में है थो आपसट्र देखियेगा है अगला को संदखियेगा अगला मैं कि इसी परिपत का वह गुण जो विदूत उर्जा को समा में बदल देता है क्या कहा जाता है उसको कहा जाता है परती रोद याद रखेगा धिक है डोस्तों यह सारा को स्टन आप लोग के लिए इतना इंपोटेंट है जितना कि आप बोर्ड एक्जाम में जो कोशन पूछा जाता है उतना वह सारा कोशन यह कोशन पढ़िए सारा बन जाएगा ठीक है पूछ देखिएगा बुला निल्कित में कौन सा मात्रक वाट के बराबर नहीं है द्यान देखेगा नहीं पूछ रहा है तो नहीं है यहां पर भी अस्कौाइर ओम यह नहीं होता है विदूद हीटर में तार की कुंडी के लिए जिस तत्व का वहवार किया जाता है वह हमारा क्या है चलिए जवानों चलिए शेर शेर में सब जग जाइए जल्दी से समय कम है लग जाइए महां मेरातन क्लास में देखते हैं कितना आप लोग याज कि अगर पढ़े हैं तो यह सारा कोशन आप लोगों का टेस्ट हो रहा है और जो नहीं पढ़े हैं उसके लिए काफी सब्सक्राइब क्या जाता है वह है तो वह हमारा नैकृम होता है इसमें कौन बड़ी बात है याद रखिएगा 66 में है कि विधुत्वल्व का तंतू बना होता है तो विधुत्वल्व का तंतू जो बना होता है तो बच्चा बच्चा को याद होगा और आपको भी याद होना चाहिए वे सरसाखट टंगर्श्टन मेंसे किस ताप पर की घलता है वह में एक मिनटमें 120 पर बायत होता है विदुद्धारा का मान क्या होगा दिएom आपको यह पहले भी बताए थीं इसकाと思います जाएगा तू एंपियर हम आपको पीछे विटाएथे तू हो जाएगा ठीक है इसी दिए कहे रहे है कि को बार बार पढ़िए तो आपको याद हो जाएगा बुला गया है कि किसी बल्ब से 220 बॉल्ट दो एंपियर की धारा प्रभायत होती है तो बल्ब के फिलामेंट का प्रतिरोध क्या होगा काफी इंपोर्टेंट है इसका बिल्कुल राक अंसर होगा 1100 ठीक है क्या हो जाएगा 1100 चलिए आगे बढ़ते हैं कोस्टर नबर सत्तर ह कि द्यान देजिए कोस्टर नबर सत्तर में दिया गया है कि दो चालक तार जिसके संगटक पदार्थ लंबायत अथा ब्यास में समान है किसी विदूद परिपत्थ में समान भी वह आंतर के आरे पहले सेनी कर्में और फिर पारसब करम में सेयोजित कि जाते हैं तो सेनी कर् उत्पन उस्माओं का अनुपात क्या होगा तो यहां पर जो अनुपात पूछ रहा है वह हमारा होगा वन अनुपात फोर ठीक है आगे बढ़ते हैं अगला कोसन देखिएगा एक खत्तर में है कि 220 बॉल्ट और बॉल्ट पर किसी विदूत बल्ब से 5 एंपियद धारा परवाहित होती है तो बल्ब की सक्ति यानि कि पावर क्या होगा पावर क्या होगा तो आप सभी को याद रखना यह हमारा हो जाएगा एक सो ओम क्या हो जाएगा एक सो ओम ने बल्ब की विधूत छेत्र में जोरा जाता है तो बल्ब से परवाहित धारा का मान आप से पूछ रहा है तो बिल्कुल डायक अंसर हो जाएगा 0.4 MPR ठीक है 0.4 MPR के लिए अगला कोशन देखिएगा अगला कोशन है कोश्चन नंबर 73 बोला गया कि कि किसी विदूत बल्ब अनुपात दिया है एक सो वाट जब इसे 110 बोल पर परचालित करते हैं तब इसके द्वारा उप्यूक्त जो है सकती होगी इसके मतलब जो सकती खपत होगा वह कितना होगा तो इसका बिल्कुल डायक असर होगा 25 वाट ठीक है याद रखेगा ऑपसर नंबर डी कि 74 में है कि कि इसी कुंद्ली का पर्ति रोज ग्यानत करने का शुत्र पर अगला कोसन है किसी ब्यूत वल्व का अनुपात दिया है कि 220 बॉल्ट कासे है 110 बोल पर 45 करते हैं तो इसके दोरा उप्यूग सकती कितनी होगी कितनी होगी दोस्तों आप सभी को याद अगना है 25 वार्ट चलिए यह कुशन बार बार रिपीट हुआ है इससे आप लोगों को याद भी हो गया होगा साइडन से बहुतों को यह लगता होगा कि सर आप एक परिपत में पहली सेनीकर्म उत्पं उस्माओं का अनुपात क्या होगा औप यह होगा यह विए कॉशन आपको और यारे तो दोस्तों इस तरह से question number 76 तक complete करा दिये हैं उमीद करते हैं यह सारा question आप लोग समझ गये होंगे दोस्तों आप लोगों को फिर से बता दें अगर आप भी 2024 में बोर्ड exam देने वाले हैं और science में science में अभी तक कुछ भी नहीं पड़े हैं यह सारा most BBR objective question पढ़के जरूर जाईएगा यह बोर्ड exam में 100% लड़ेगा इससे बाहर एक भी कोशन नहीं आएगा इस बाहर आप लोगो 95% पार करके आना है तो अमीद करते हैं दोस्तों यह वीडियो आप लोगों अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा है चनल पर पहली बार आए हैं चनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलें जितना सेयर कीजिएगा उतना मज़ा आएगा तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत वन दे मातरम